दार्ती पर रात के अंधेरे में रोश्नी बिखेरने वाला चंद्रबा हमेशा से आकर्शन का केदर रहा है लेकिन आकर्शन जितना ज़्यादा है चंद्रबा दक पहुँचने की राह उससे भी कहीं ज्यादा चुनाओते पोण लेकिन इस बार एसरो की तयारी पूरी है मिशन चंद्रियान 2 की तुलना में कहीं ज्यादा मजबूत है कई मायनों में चंद्रियान 3 जुलाई 2019 में लॉंच के अगए चंद्रियान 2 से अलग है चंद्रियान 3 के साथ मिशन चंद्रियान 2 की तरह और्बिटर को नहीं भेजा जाएगा क्योंकि चंद्रियान 2 का और्बिटर अभी भी चांद की गख्षा में चपकर लगा रहा है इस पार और्बिटर की जगे पर प्रोपेल्शन मोड्यून लगाया गया है जो चंद्रियान 3 कोल लैंडर की सौफ्ट लैंडिंग के दोरान नेविगेशन में मदद करेगा और्बिटर के बदले हमने प्रोपेल्शन मोड्यून ली रखा है दूसरा क्या था कि अभी हमें दो तीन चीजे पता थी एक डिस्पर्शन ज़्यादा था तो डिस्पर्शन को कितना कंट्रोल ज़्यादा कर सकते हैं डिस्पर्शन को कितना आच्छा समझ सकते हैं इससे ज़्यादा तो हमने क्या किया कि हमारा जो कॉम्पूटर प्रोग्राम था उसकी रेंजती उसको बढ़ा दी कि अभी अगर डिस्पर्शन ज़्यादा भी हो गया तो भी हम कंट्रोल है अमारा चला नहीं जाएगा चंद्रयान 3 में बड़े और शक्तिशाली सौर पैनल का इस्तिमाल किया गया है गती निर्धारित करने के लिए अधरित सेंसर लगाए गये है चंद्रयान 2 की सौफ्ट वेर समस्या को ठीक किया गया है लेंडर है वो थोड़ा हेवी है चंद्रयान 3 के लेंडर की सौफ्ट लेंडिंग के लिए इसरो की तैयारी फुल प्रूफ है गलती की किसी भी गुणजाईश को खत्म किया गया है अब आपका सवाल होगा चंद्रयान 3 अपने साथ कौन से उपकरण लेकर जाएगा प्रोपेल्शन मौध्योर जिसका वजन 2148 किलोग्राम है लेंडर इसका वजन 1726 किलोग्राम है और चंद्रयान 2 के लेंडर से कहीं ज्यादा मजबूत है वहीं रोवर प्रग्यान का वजन 26 किलोग्राम है लेंडर के साथ 4 पेलोड भेजे जाएंगे लेंडर की ओन बोर्ड पावर 738 वाट की है, चंद्रियान 2 के लेंडर की ओन बोर्ड पावर 650 वाट की थी, वहीं रोवर की ओन बोर्ड पावर 50 वाट की है